जय किसान दोस्तों, मैं choudhary naresh आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जब हम डेयरी फार्मिंग शुरू करते हैं तो क्या पहले दिन से हमें प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाता है, या फिर प्रॉफिट मिलता है तो कितना मिलता है, किन किन चीज़ों को सेल कर कर हम प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों आज की जो ये वीडियो है वो हमारे एक व्यूअर हैं जिन्होंने कमेंट किया था, अतुल खारे जी, कि सर क्या पहले दिन से डेयरी फार्मिंग में प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाता है। तो इसी के ऊपर आज की ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जब भी हम हमारे जो किसान भाई या पशुपालक भाई या फिर आज के टाइम में जो युवा साथी है हमारी डेयरी फार्मिंग की तरफ काफ़ी आकर्षित हो रहे हैं, तो जब भी डेयरी फार्मिंग करने का सोचते हैं तो सबसे पहले हमें दिमाग में यही चीज़ आती है कि इसमें हमें कितना प्रॉफिट होगा या फिर हमें कौन से दिन से प्रॉफिट मिलना शुरू होगा। दोस्तों प्रॉफिट कितना होता है ये सारा लेखा जोखा पहले मैं वीडियोस बना चुका हूँ, उनमें आप देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में मैं वीडियो डाल दूंगा, वहां से वो वीडियोस देख सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो डेयरी फार्मिंग में हमें प्रॉफिट कब से मिलना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों जब डेयरी फार्मिंग हम शुरू करते हैं तो उसमें काफ़ी सारी हमारी इन्वेस्टमेंट इन्वॉल्व रहती है। शेड बनाना होता है, जगह लेनी पड़ती है, पशु खरीदने पड़ते हैं, इक्विपमेंट्स लेने पड़ते हैं। पहले हमें फीड वगैरह, ड्राई फूडर वगैरह डालना पड़ता है, ग्रीन फूडर की व्यवस्था करनी पड़ती है, लेबर का खर्चा है। तो ये सारी इन्वेस्टमेंट लगभग अगर हम करें, मान लीजिए हम 10 भैंस से अगर शुरू करना चाहते हैं तो ज़मीन का खर्चा अलग रख के बाकी सब जो खर्चा है लगभग आपका 13 से 14 लाख के आसपास पड़ता है। और जब हम डेयरी फार्मिंग शुरू करते हैं तो जब 10 भैंस से शुरू करते हैं तो लगभग मान लीजिए कि अंदाज़ा हम एक आइडिया ले रहे हैं कि पहले दिन से हमें मान लीजिए 100 लीटर दूध हमें मिल रहा है, और अगर उस दूध को हम 50 रुपये लीटर के हिसाब से बेचते हैं तो हमें लगभग 2 से 2,500 रुपये पर डे इनकम मिलना शुरू हो जाता है। क्योंकि दोस्तों जब हम दूध बेचते हैं, दूध दिन में 2 बार प्रोडक्शन आएगी, हमारा दूध बिकेगा, चाहे हम उसका घी बना के बेचें। घी में क्या है कि थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन दूध बेचेंगे तो आपकी डेली की इनकम आनी स्टार्ट हो जाएगी। यानी कि लगभग 40 to 50% आप अपनी इसमें से सेविंग कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि जब हमने 13 से 14 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट की है, उस इन्वेस्टमेंट को पूरा करने की बात करें कि वो इन्वेस्टमेंट कितने टाइम में कंप्लीट होगी हमारी, तो लगभग दोस्तों जो हम बैंकेबल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के देते हैं उसके अनुसार क्या है कि लगभग 1.5 से 2 साल में वो आपके पैसे पूरे होते हैं। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट अपनी कंप्लीट करके देखना चाहते हैं तो आपकी जो रियल इनकम है वो लगभग 2 साल बाद शुरू होती है। अब दोस्तों इस इनकम को क्या है कि आप 2 साल वाली को 1 साल में भी कर सकते हैं, तो वो क्या है कि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप दूध किस रेट में बेचते हैं, जो पशुओं का अदर प्रोडक्ट है, गोबर है या फिर यूरिन है, अगर गायों से शुरू करते हैं आप तो उन चीज़ों को आप कितना फ़ायदा उठा पाते हैं, तो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप उस चीज़ को प्रॉफिटेबिलिटी कितनी ले सकते हैं। लेकिन अगर एक नॉर्मल वे में अगर आप चलेंगे, 50 रुपये के आसपास दूध बेचेंगे तो लगभग 2 साल के आसपास आपका जो <clears throat> investment है वो कंप्लीट हो जाएगा और जो आपकी रनिंग इनकम है वो फर्स्ट डे से ही स्टार्ट हो जाती है इसमें। क्योंकि अगर मान लीजिए एग्जांपल लें दोस्तों कि दूसरे जो कोई भी काम है हमारा, उसमें क्या है कि हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, मान लीजिए 15 से 20 लाख की किसी भी काम में इन्वेस्टमेंट की, तो उसमें क्या है कि हमें दूसरे कस्टमर्स पर डिपेंड रहना पड़ता है कि कस्टमर आएगा, हमारा प्रोडक्ट खरीदेगा, उसके बाद हमें इनकम होगी। लेकिन dairy farming में एक सबसे बड़ा फ़ायदा हम ये देख सकते हैं कि सब फर्स्ट डे से हमारी सेल शुरू हो जाती है। दूध कोई ख़रीदने नहीं आता तो हम कहीं भी जाकर उसे बेच सकते हैं, आउटलेट लगा के बेच सकते हैं, कंपनीज़ को दे सकते हैं, घी बना के बेच सकते हैं। तो हमारी जो इनकम है वो फर्स्ट डे से स्टार्ट हो जाती है। यानी कि अगर हम परसेंटेज में बात करें तो डेली का जितना आपका दूध बिकेगा उसमें 40 से 50% आप आराम से बचा सकते हैं। इससे ज़्यादा भी आप सेव कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप लेबर रखते हैं या नहीं रखते, दूध किस रेट में सेल करते हैं, आपका जो ग्रीन फूडर है और ड्राई फूडर है वो कहाँ से आता है। अगर आपके पास खुद की एग्रीकल्चर लैंड है वहाँ से अगर ग्रीन फूडर ड्राई फूडर आता है तो आपको वो सेविंग और हो जाएगी। और अगर ख़रीद कर डालते हैं तो जो मैंने यहाँ 40 to 50% saving बताई है, प्रॉफिट बताया है डेली का, वो सारा क्या है कि अगर हम हर एक प्रोडक्ट ख़रीद के डालते हैं पशुओं को, उसके अकॉर्डिंग बताया है। तो बाकी अगर आपके खुद की प्रोडक्शन है, मान लीजिए ग्रीन फूडर ड्राई फूडर की, तो ये प्रॉफिट आपका बढ़ता चला जाएगा। और दोस्तों एक बात यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब मान लीजिए स्टार्टिंग में हमारा इनकम रहता है, ये इनकम क्या है कि रेगुलर नहीं रहती। हमारे जो पशु हैं धीरे धीरे दूध कम करेंगे तो हमारी इनकम भी कम रहेगी। और धीरे कुछ टाइम ऐसा भी आता है कि जब हमें इसमें कुछ बचे भी ना, किसी महीने 1-2 महीने ऐसे भी आते हैं जब हमें कुछ सेविंग भी ना हो। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि आपको 1.5 से 2 महीने इसमें लग जाते हैं। अदरवाइज़ अगर हम जो स्टार्टिंग के दूध के हिसाब से इनकम देखें तो हमारा प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो जाता है। लेकिन dairy farming में ऐसा नहीं होता, क्योंकि पशु रेगुलर उतना दूध नहीं देते। एक नॉर्मल सी बात है, जो हमारे पशुपालक भाई पशुपालन कर रहे हैं उन्हें पता है कि पशु धीरे धीरे 3-4 महीने बाद दूध कम करने लगता है और उसके बाद एक ड्राई पीरियड भी आता है। तो ऐसे में इनकम फिक्स नहीं रहती। लेकिन अगर हमारी जो रनिंग इनकम है उसकी बात करें तो वो हमारी फर्स्ट डे से शुरू हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका जो सवाल था उसका आपको जवाब मिल गया होगा। अगर फिर भी कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। किसी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए वो भी आप नीचे लिख सकते हैं। वीडियो कैसी लगी उसके बारे में भी आप नीचे राय दे सकते हैं। मैं फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।